प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
हम पिछले कई हफ्तों से इस विषय की चर्चा कर रहे हैं कि यदि पिता लापरवाह हो तो बच्चे निश्चित रूप से बर्बाद हो जाएँगे। विषय अभी कहीं नहीं पहुँचा है, क्योंकि विषय अपने आप में इतना व्यापक है और विषय की गहराई इतनी अधिक है कि अभी और कई हफ्ते इस विषय के अलग-अलग पहलुओं को देखना पड़ेगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पिछले हफ्ते क्लोजिंग में भाई प्रेमी ने प्रार्थना में एक विशेष बात कही थी जो मैं याद दिलाना चाहता हूँ। उन्होंने प्रार्थना में ये बात कही कि हे प्रभु, हमारे तो बच्चे बड़े हो गए हैं, इसलिए अब हम शुरू से उनको ट्रेनिंग नहीं दे सकते हैं, लेकिन हमारे बच्चों के बच्चे, उसके अलावा परिवार में अन्य लोग आदि हैं, और हमारी मदद कीजिए कि हम ये जो सीख रहे हैं आपके वचन से, इसका उपयोग कम से कम उन लोगों की ट्रेनिंग में बिताएँ। ये है जो मैं चाहता हूँ कि सभी लोग समझें। आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें से कईयों के बच्चे बड़े हो चुके हैं। मेरे दो बच्चे हैं, दोनों ही बड़े हो चुके हैं, आम, चालीस के आसपास होने को आ गए हैं। तो अब तो बचपन से उनको तालीम नहीं दी जा सकती है। मैंने किस तरह से उनको तालीम दी है ये फिर कभी बताएँगे। लेकिन यदि, यदि क्या इस सभा में ऐसे कई लोग हैं जिनके बच्चे बड़े हो चुके हैं, तो भाई प्रेमी ने जो प्रार्थना की थी वो मैं याद दिलाऊं। इसके साथ-साथ आपके बच्चे बड़े हो गए हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि अवसर खत्म हो गए हैं, बल्कि उसका मतलब ये है कि आपके सामने कुछ और प्रकार के अवसर हैं। उन अवसरों को देखिए। इतना ही नहीं, अपने बच्चों के बारे में अभी भी अवसर बचे हुए हैं। बच्चा कभी भी जो है वो आपसे बड़ा नहीं हो जाता है, और इस कारण आ, बच्चे को और भी बहुत सारी बातें बताने के लिए अभी काफी सारे मौके पड़े हुए हैं।
पिछले कई हफ्तों से हम इस विषय की चर्चा कर रहे थे कि माँ-बाप की जिम्मेदारी है कि वे बच्चों को शिक्षा दें। इसके लिए मैंने फोकस किया था या आपका ध्यान आकर्षित किया, किया था इफिसियों छठे अध्याय के चौथे पद में, जहां बच्चों को रिस न दिलाने के बारे में कहने के साथ-साथ प्रभु की शिक्षा और चेतावनी देने को कहा था। हम में से कई लोगों को ये रोग है कि चेतावनी खूब देते हैं, मारपीट खूब करते हैं, डांट फटकार खूब करते हैं, लेकिन प्रभु की शिक्षा देते हैं या नहीं देते हैं इसके बारे में हमने कभी मुड़ के नहीं देखा है। मैंने अपने स्वयं के जीवन से अपने स्वयं का अनुभव आपके साथ शेयर किया था। एक अच्छे मसीही परिवार में मेरी पैदाइश हुई। मेरे ही पिताजी ने मुझे उद्धार का संदेश बताया और उनके कारण मुझे नया जीवन मिला। लेकिन जहां तक शिक्षा की बात है, प्रभु के वचन की मुख्य शिक्षाएं क्या सही है या गलत है, ये मुझे कभी भी अपने माँ-बाप से नहीं मिल पाया, जिसका मुझे बेहद अफसोस है। उसके साथ-साथ ये बात भी मैंने आपको बताई थी कि खूब जम के मारपीट होती थी, डांट फटकार पड़ता था, लेकिन काहे को किसी काम को पापा क्यों नहीं पसंद करते, मम्मी क्यों पसंद नहीं करती, कोई कार्य गलत है तो क्यों गलत है, ये मुझे नहीं बताया गया था। इसके कारण मुझे जीवन में बहुत नुकसान हुआ, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। बहुत नुकसान हुआ। मेरे बहुत सारे मित्रों ने जमकर मेरा शोषण किया, मसीही मित्रों ने भी, गैर मसीही मित्रों ने भी। मेरे बहुत सारे रिश्तेदारों ने मेरा शोषण किया। मेरे बहुत सारे कजिन्स ने मेरा शोषण किया। इन लोगों ने शारीरिक, मानसिक, आत्मिक रूप से मेरा शोषण किया। इन सब का कारण ये था कि भले और बुरे के बीच में जो अंतर है वो मैं नहीं जानता था, और अंतर मैं इसलिए नहीं जानता था कि मुझे अंतर सिखाया नहीं गया था, बताया नहीं गया था। और ये बात मैं बार-बार याद दिलाना चाहता हूं कि बच्चा कभी भी इन बातों को जानकर पैदा नहीं होता है, और यदि वो जानकर पैदा होता है तो फिर वो बच्चा कहाँ रह जाएगा। इस बात को याद रखें।
तो आज मैं फिर से आपका ध्यान उसी पद की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ, प्रभु की शिक्षा दें बच्चों, बच्चों को। चेतावनी विषय अभी आ, स्टार्ट नहीं हुआ है। बच्चों को यदि शिक्षा देनी है तो मैंने इसका इसके लिए पृष्ठभूमि बताई थी। पहली बात, आपके बच्चों के साथ आपका स्नेह से भरा हुआ और मित्रवत मित्रवत व्यवहार होना चाहिए। आप कहेंगे बड़ा मेरा तो मेरे बच्चों से बहुत स्नेह भरा हुआ है, मैं उनके लिए कपड़े लत्ते लाता हूँ, खिलौने लाता हूँ, किताब लाता हूँ। देखिए, कपड़े लत्ते लाना, किताब दिलाना, मिठाई देना, ये अपने आप में स्नेह नहीं है। स्नेह आपके जीवन में तब है जब बच्चे को आपसे मुखामुख, फेस टू फेस बात करने का कॉन्फिडेंस हो, बात करने की इच्छा हो, और जब बच्चा अपना हर प्रश्न और अपनी हर समस्या बेधड़क आपके पास लाकर रख सकता हो। मैंने इसके पहले भी बताया था, आज से लगभग 25 साल पहले एक माँ अपने बेटे को लेकर मेरे पास आई, मुश्किल से नवी में पढ़ता होगा। उस बच्चे के बारे में समस्या ये थी कि उसके मन में बहुत सारे, बहुत सारी अश्लील बातें आती थी, और माँ ने बताया कि ब्रदर जॉनसन इसके मन में जो भी बातें आती हैं ये सब ये खुल के मुझे बताता है। मुझे बहुत ताज्जुब हुआ कि कमाल है, ऐसी माँ है जिसने अपने बेटे के साथ ऐसा मित्रवत व्यवहार कर रखा है कि बेटा अपनी सारी समस्या, इवन उसके मन में जो अश्लील विचार आते हैं, तुरंत जाकर माँ को बताता है, जिससे माँ उसका हल निकाल सके। उस बेटे से, उस बच्चे से बात हुई और एक ही बातचीत में, एक ही राउंड बातचीत में उसका कारण पता चल गया। कारण अपने आप में एक विचित्र कारण था, लेकिन उस कारण को उसी दिन ढूंढ निकालने के कारण उसका हल हुआ। आज वो शादीशुदा, एक खुश पति और एक खुश पिता है। लेकिन क्यों मैं उस समस्या को सुलझा सका? इसलिए कि उसकी माँ जानती थी कि समस्या क्या है, क्यों है ये नहीं जानती थी। और माँ जब उस बेटे को मेरे पास छोड़ के गई तब बेटे से एक बात कहा, तू जिस तरह से हर चीज खुलकर माँ से बोलता है, उसी तरह से जॉनसन अंकल से बोलना, जॉनसन अंकल मेरे अंकल हैं। एक्चुअली हमारा कोई खून का रिश्ता नहीं था मेरा उस बहन से, लेकिन वो मुझे अंकल मानती थी। बहुत लोग हैं जो मानते हैं। तो उसने कहा कि ये मेरे अंकल हैं और इनसे कुछ भी जो है बात खुलकर बोलने में किसी तरह से हिचकिचाना नहीं है। इस एक वाक्य से उस बच्चे का मन खुल गया और उस बच्चे ने मैंने जो कुछ पूछा उस सबका उत्तर दिया। उसी दिन उस समस्या को उसकी माँ को बुलाकर मैंने उसका कारण बताया। कारण के हल के लिए माँ की मदद भी जरूरी थी। माँ ने कहा कि अंकल आपने समस्या सुलझा दी है, ये मैं पिछले कई सालों से सुलझाने की कोशिश कर रही हूँ, नहीं हो पाया, अब मैं उसका ख्याल रखूँगी। और वो बच्चा एकदम से सामान्य हो गया। मेरी मंडली से उसने शादी की है। अक्सर हम लोग मिलते हैं और जब मैं उसको और उसकी पत्नी को और बच्चे को देखता हूँ तो मन में बड़ी खुशी होती है। तो यदि आप अपने बच्चे को प्रभु की शिक्षा देना चाहते हैं तो आपके बच्चे के साथ आपका मित्रवत व्यवहार होना चाहिए। इस मामले में मैं काफी गर्व के साथ कह सकता हूँ, मैं ये जो है दावा नहीं कर रहा कि मैं दुनिया में सर्वोत्तम बाप हूँ, लेकिन हाँ, मेरे अपने दोनों बच्चों से एकदम मित्रवत मित्रवत व्यवहार है। मेरा बेटा जब मेडिकल कॉलेज में पढ़ता था और जब छुट्टियों में आता था, वाइफ सुबह जब बिस्तर से उठ के चली जाती थी तो वो आके मेरे बगल में लिपट कर लेट जाता था। बिटिया एक आ, स्त्री सहज लज्जाशीलता के कारण आप आस आके लिपट के तो नहीं लेटती थी, लेकिन पास आकर बैठ जाती थी, बातचीत करती थी। आज भी दोनों बच्चों से हफ्ते में कम से कम पाँच दिन नियमित रूप से मेरी चर्चा होती है। दो दिन उनका वीकेंड उनके लिए थोड़ा सा भारी होता है तो शायद ना करूँ, लेकिन दोनों बच्चों से मित्रवत व्यवहार है और ऐसा कोई विषय नहीं है जिस पर मैं उनसे चर्चा नहीं कर सकता। यदि आप अपने बच्चे से इस तरह से एक मित्रवत व्यवहार करने में असफल रहे तो याद रखिए कि उसके बाद जो करना है उसमें भी आपको पूर्ण सफलता नहीं मिल पाएगी। बच्चे के लिए जरूरी है कि उसके जीवन में एक ऐसा पुरुष और एक ऐसी स्त्री हो जिसको जाकर वो सब कुछ बता सके। और ये जिम्मेदारी परमेश्वर ने माँ और बाप को दी है।
आपने अपने बच्चे के साथ ऐसा किया है क्या? आप कहेंगे कि ब्रदर, ये इसके पहले भी ये बहाना मैं आपको बता चुका हूँ, ब्रदर मैं बहुत व्यस्त हूँ। ये एक फालतू का बहाना है। जो लोग ब-, ब-, ये व्यस्त होने का बहाना करते हैं, इनको जिंदगी में ये लोग जो करना चाहते हैं उसके लिए समय मिल बड़े आराम से निकल आता है। जब क्रिकेट का मैच चल रहा होता है तब चौबीसों घंटे बैठकर देखने, तब बिजी नहीं होते। जब दोस्तों के साथ गपशप करते हैं तब बिजी नहीं होते। जब आपके इच्छा के काम करने हैं तब बिजी नहीं होते। लेकिन आपके जीवन में परमेश्वर ने आपको जो सबसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट दिया है, अपने बच्चों को पालने पोसने, मित्रवत व्यवहार करने, तब आप बहुत व्यस्त हैं। याद रख, याद रखना, यदि बच्चों को इस तरह से पालेंगे तो 21वीं शताब्दी में समाज बहुत बदल गया है। जब समय आएगा तब आपके बच्चे आपको लात मारकर घर से बाहर निकाल देंगे। आपको मालूम है क्या, आज भारतवर्ष में माँ बाप को तीर्थ यात्रा पर ले जाकर तीर्थ स्थलों में, धर्मशालाओं में छोड़कर बच्चे गायब हो जाते हैं। उनको हमेशा हमेशा के लिए सड़कों पर छोड़ देते हैं। इस तरह से हजारों माँ बाप को हर साल बच्चे तीर्थ यात्रा के नाम पर इधर उधर ले जाकर छोड़ देते हैं। जरा आँख मीच कर अखबार पढ़ने के बदले जरा आँख खोल कर अखबार पढ़िए। आप कहेंगे कि मेरा बेटा ऐसा कभी नहीं करेगा, मेरी बेटी ऐसी कभी नहीं करेगी। आपका बेटा स्वर्ग से उतरा हुआ फरिश्ता है क्या? वो भी याद रखें, मेरे आपके समान पाप स्वभाव से ग्रस्त है। सिर्फ आपका जो कॉन्फिडेंस है या विश्वास है उससे कुछ नहीं होने वाला। बच्चे को जो शिक्षा देनी है वो दीजिए, लेकिन उसके पहले बच्चे के साथ आपका जो आपसी व्यक्तिगत संबंध होना चाहिए वो संबंध स्थापित कीजिए। और इसके लिए जैसा मैंने कहा था, बच्चा माँ के पेट में आए उसके पहले से प्रार्थना शुरू कीजिए। माँ के पेट में आ जाए तो उसके लिए गाइए, उससे वार्तालाप कीजिए। और जब वो पैदा होता है तब से उसको समझ में आए या ना आए, उससे बातचीत कीजिए, उससे वार्तालाप कीजिए, उसको शब्द भंडार दीजिए, एक उत्तम शब्द भंडार दीजिए जिससे कि वो हर विषय के ऊपर बोल सके और जिससे कि हर विषय पर आप उसके साथ खुलकर बोल सके। और जब आप उसको पर्याप्त शब्द भंडार दे सकेंगे तब आप उसको प्रभु की शिक्षा दे सकेंगे। ये सब आपस में जुड़ी हुई बातें हैं। हम में से बहुत लोगों ने इस मामले में गलती की है। उसका एक कारण यह है कि हमको ये बातें नहीं बताई गई हैं। दरअसल परमेश्वर का वचन जो लोग सिखाते हैं, ये उन लोगों की जिम्मेदारी है कि प्रभु के वचन को पढ़कर, समझकर, उसको अपने आप में अंतर्लीन करके ये लोगों को बताएं। लेकिन आज भारतीय मंडलियों में जिन लोगों को प्रभु का वचन पढ़ाने की जिम्मेदारी है, इनमें से एक बहुत बड़ा प्रतिशत लोग जो है सेवा कार्य में निकलने के बाद प्रभु के वचन को मुड़कर भी नहीं देखते। देखते भी हैं तो रात कहे प्रभु दिन भर व्यस्त रहा, आज मैं जल्दी से एक भजन पढ़ लूं और मैं लेट लूं। पाश्चात्य देशों में इन विषयों के ऊपर काफी ज्यादा जोर दिया जाता है और इसका परिणाम यह है कि पाश्चात्य देशों में कई चर्चेस के पास्टर्स उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक हर पुस्तक न केवल अपने चर्च में पढ़ाते हैं, बल्कि इन पुस्तकों में जीवन से संबंधित जो महत्वपूर्ण पाठ हैं वो पढ़ाते जाते हैं। ये एक बहुत मेहनत का काम है। यदि आपको लगता है कि एक घंटे का एक संदेश जो है वो पांच मिनट में तैयार हो जाएगा, ऐसा नहीं है। एक घंटे के संदेश के लिए कई घंटों की तैयारी करनी पड़ती है। लेकिन हम भारतीय, खासकर जो प्रचारक लोग हैं, आज जो प्रचारक लोग इस ग्रुप में हैं और मंडली के अगुए जो इस ग्रुप में हैं, जिनकी जिम्मेदारी है कि वे प्रभु का वचन लोगों को सुनाएं, और उसके अलावा जितने जवान लोग भविष्य में आत्मिक लीडरशिप के लिए तैयार हो रहे हैं, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूं, यदि प्रभु ने आपको बुलाया है, बुलाया है इसमें कोई शक नहीं है, तो इसको लापरवाही से ना लें। प्रभु का वचन सीखना, अध्ययन करना, मनन करना, अंतर्लीन करना और व्यावहारिक जीवन पर बोलना ये आपकी जिम्मेदारी है। उपदेशों के बारे में तो बोलना ही है, लेकिन व्यावहारिक जीवन के बारे में बोलना जरूरी है। अधिकतर लोग इसलिए नहीं बोलते इस विषय पर कि अपने खुद के जीवन में नहीं किया, अच्छा, जब संदेश देते हैं तो बीबी जो है उनकी छाती पे चढ़ी रहती है। अब उस बीबी के सामने कैसे बोलें कि ऐसा ऐसा करना है, क्योंकि संदेश के बाद बीबी टोक देगी कि तुम तो करते नहीं हो, तुम जो है दूसरों को भाषण झाड़ रहे हो। बच्चे जो हैं वो पापा की छाती पे चढ़े रहते हैं और जब मैसेज खत्म हो जाता है तब पूछ लेते हैं कि पापा हमारे साथ तो कभी आपने ऐसा नहीं किया, आप भाषण तो बड़ा अच्छा दे देते हैं। तो ये भी एक परेशानी है कि हम में से कई लोगों ने प्रभु के वचन के अनुसार जीवन नहीं बिताया। इस कारण प्रभु के वचन की व्यावहारिक सच्चाइयों को दूसरों के सामने रखने से डरते हैं, क्योंकि जो लोग हमको अच्छी तरह से जानते हैं, बीबी और बच्चे, उनके सामने किस मुँह से बोलें, इसलिए कि उनके सामने हमने इस तरह का जीवन नहीं बिताया है। इस कारण भी बहुत सारे लोग नहीं बोलते हैं। फिर एक समस्या और है, प्रभु के दासों का जीवन बड़ा सेंसिटिव होता है। आप जो बोलते हैं वो यदि किसी एक व्यक्ति को पसंद नहीं आया तो तुरंत प्रभु के दास के विरुद्ध काम करना शुरू हो जाता है और प्रभु के दासों को बहुत जल्दी दबाया जा सकता है, आर्थिक रूप से उनको तंग किया जा सकता है, पुलपित जो है उनके हाथ से हटवाया जा सकता है, पचास तरह के काम किए जा सकते हैं। तो डर के मारे कई प्रचारक लोग हटो बचो की नीति उपयोग में लाते हैं कि भैया किसी को ऐसा कुछ मत बोलो कि किसी को बुरा लगे। तो यदि ऐसा कुछ मत बोलो जो किसी को बुरा लगे तो कभी आप सच्चाई बोल ही नहीं सकते, प्रभु के वचन की टीचिंग नहीं दे सकते। तो आज जो प्रभु के दास और जो चर्च एल्डर्स प्रभु का वचन सुन रहे हैं और उसके अलावा जो जवान लोग भविष्य में चर्चेस में पुलपिट पुलपिट पर खड़े होकर प्रभु का वचन सुनेंगे, जो लोग आत्मिक नेतृत्व के लिए तैयार हो रहे हैं या जिनको बुलाहट है, उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूं, जल्दी से जल्दी अपने आप को संभाल लीजिए, जल्दी से जल्दी अपने आप को संभाल लीजिए। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी नौ आपकी स्थिति ऐसी हो कि अंधा अंधे को रास्ता दिखा रहा है और जैसे ही आपने कोई संदेश दिया आपकी बीवी आपको टोक रही, आपके बच्चे आपको टोक रहे हैं कि तुम्हारे जीवन में तो ये कुछ भी नहीं है। दूसरी बात, प्रभु के वचन को जब पढ़ें तब खुली आँख से पढ़ें। हम में से बहुत सारे लोग प्रभु का वचन पढ़ते हैं, प्रभु के दास प्रभु का वचन पढ़ते हैं आँख मीच के, पढ़ भी लिया, कुछ जो है वो अपने अंदर गया भी नहीं, जैसे चिकने घड़े के ऊपर पानी डाल दिया।
जरा ध्यान से प्रभु के दासों, एल्डर्स, प्रभु के वचन को गंभीरता से पढ़ें। प्रभु का वचन एक दोधारी तलवार है और जब हम उसको गंभीरता से पढ़ेंगे तब प्रभु का वचन हमारे दिल को आर पार छेद देगा, हमसे वार्तालाप करेगा, हमारे जीवन की घटी कमियों को हमारे ऊपर प्रकट करेगा। उसके साथ साथ एक बदलाव और आएगा, वो ये है कि प्रभु अपने वचन में अंतर्दृष्टि देंगे और जब वो अंतर्दृष्टि देंगे तब आप इन चीजों को दूसरों के साथ शेयर कर सकेंगे। अंतर्दृष्टि का एक उदाहरण आज सुबह मैंने देखा। आज मैं और वाइफ सामान्य से पंद्रह मिनट पहले चर्च पहुँच गए। चर्च में पहुँचने के बाद फिर इधर उधर अनावश्यक बातचीत करना मुझे पसंद नहीं है, तो एक भाई से इवेंजलिज्म संबंधित एक अत्यावश्यक बात जो है उनको जानकारी दे दी। उसके बाद जब मैं अपने सीट पर बैठ गया तो अचानक पिछले दो दिनों फैमिली प्रेयर में जो प्रभु के वचन से जो भाग पड़ा था, अचानक उसके बारे में एक बात याद आई। तुरंत मैंने अपना जो नोटबुक है, मैंने आपको कई बार दिखाया ए फाइव साइज का, उसको निकाल के उसको नोट कर लिया। मुझे भी लगा कि ये जो अंतर्दृष्टि आज सुबह आई है, कहाँ इसका उपयोग करूँगा। लेकिन नोट करके जैसे ही थैले में रखा वैसे ही अचानक यह बात याद आई कि फलाना विषय जब मैं पढ़ाऊँगा तब उसकी जो बहुत जरूरी भूमिका है आज प्रभु ने मुझे दी है। कहाँ से दी है? घर में जो बाइबल पढ़ते हैं उसमें से। तो जब आप इस तरह से प्रभु का वचन पढ़ेंगे, उस पर मनन करेंगे, तो प्रभु अपने वचन से अंतर्दृष्टि देंगे, यकीन मानिए अंतर्दृष्टि देंगे। ऐसा ही पिछले दिनों मेरे साथ हुआ। हम लोग फैमिली प्रेयर में मैं बाइबल पढ़ता हूँ मलयालम भाषा में, मलयालम सीख रहा हूँ। एक भजन पढ़ा, अगले दिन गलती से वही भजन जो है स्टार्ट कर दिया। और मेरी आदत है कि प्रभु का वचन एक पोर्शन स्टार्ट कर दिया तो भले ही वो पिछले दिनों पढ़ा गया हो, तो अभी अब आप उसको रोके नहीं, पढ़ते रहे, क्योंकि प्रभु का वचन दो धारी तलवार से अधिक चोखा है, धारदार है, और आप उसको दोबारा पढ़ेंगे तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा। दोबारा पढ़ा, बाप रे, उस दिन जब मैं उस भजन को दोबारा पढ़ रहा था तब अचानक उसमें से तमाम आत्मिक सच्चाइयाँ एकदम से प्रभु के वचन से जंप करके मेरे मन में आए। उसके बाद जब जब मैं डाइनिंग टेबल पर जाके बैठता था तो उस भजन को खोलकर उसमें से नोट करता गया, करता गया, करता गया, करता गया। आज सुबह मैंने वो नोट्स उठा के फिर से देखे, ए फाइव साइज के सत्रह पन्ने हैं। कहाँ से आया ये? पवित्र आत्मा ने अंतर्दृष्टि दी। अंतर्दृष्टि पाने का मंत्र क्या है? उसका मंत्र यदि आप चाहें कि शॉर्टकट मिल जाए, कोई शॉर्टकट नहीं है। उसका मर्म या कैसे अंतर्दृष्टि पाएँ? प्रभु का वचन पढ़िए, प्रभु के वचन पर मनन कीजिए, प्रभु के वचन को समझने के लिए पवित्र आत्मा से याचना कीजिए, और जब आप इस तरह से नियमित रूप से करेंगे तब प्रभु का वचन जब आप पढ़ेंगे, अचानक, मेरे साथ तो ये अचानक होता है, और ऐसे कई लोग जो प्रभु के वचन को एक्सपोजिशन करते हैं, मतलब मसीही मंडली में ऐसे कई भाई हैं जो अर्थ प्रस्तावी टीचिंग करते हैं, जो प्रभु के वचन के अर्थ को लोगों के सामने रख कर रखते हैं, अर्थ प्रस्तावी। जो लोग अर्थ प्रस्तावी शिक्षा देते हैं, इनमें से कई लोगों ने बताया कि जॉनसन कई बार इसके पहले पढ़े हुए हिस्से को दोबारा पढ़ते हैं तो उसमें से उसका अर्थ जो है वो यूँ जंप करके आपके मन में आता है। ये पवित्र आत्मा की अगुवाई है। तो आज जो प्रभु के दास हैं, जो एल्डर्स हैं, जो टीचर्स हैं, और जो लोग भविष्य में प्रभु के वचन के टीचर्स बनेंगे, उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि प्रभु के वचन को नियमित रूप से पढ़ने, मनन करने, और जो आपके मन में प्रकाश मिलता है उसको नोट डाउन करें। इसके बिना और कोई शॉर्टकट नहीं है। लेकिन जब आप ऐसा करेंगे तो ये एक क्यूमुलेटिव डिपॉजिट के समान है। क्यूमुलेटिव डिपॉजिट, या जिसे अपन कई बैंकों में रिकरिंग डिपॉजिट बोलते हैं, उसकी विशेषता यह है कि आप चाहे छोटी सी राशि हो, उसे नियमित रूप से जमा करते चले जाएँ, तो आज से दस साल, बीस साल, खासकर तीस साल के और चालीस साल के बाद वो इतनी बड़ी राशि हो जाएगी कि आप सोच नहीं सकते। आत्मिक जीवन में जो कुछ होता है वो सब क्यूमुलेटिव होता है, और ये कितना क्यूमुलेटिव होता है ये आज आपके सामने प्रदर्शित करना जरूरी है। मैं इसके पहले भी एक बार बता चुका हूँ, शतरंज का आविष्कार।
अरब देशों में एक आदमी ने किया था। शतरंज ले जाकर उसने जब बादशाह को दिखाया, बादशाह इतना प्रसन्न हो गए, इतना, इतने प्रसन्न हो गए कि उन्होंने कहा कि जो चाहे मांग लो। तो उस आदमी ने कहा कि शतरंज में चौसठ खाने होते हैं, एक काम कीजिए बादशाह महाराज, पहले खाने पे अन्न का एक दाना, दूसरे पे दो दाना, तीसरे पे चार, अगले पे आठ, अगले पे सोलह, अगले पे बत्तीस, चौसठ, एक सौ अट्ठाईस, इस तरह से आप रखते चले जाएं, दो सौ छप्पन, पांच सौ बारह रखते चले जाएं, मुझे चौसठ खाने पे अन्न के दाने रखकर दे दिए जाएं। <laughs> राजा बोला पागल हो गए हो क्या, मैं तुमको कुछ भी देने को तैयार हूं और तुम, तुम जो है चार छह अन्न के दाने मांग रहे हो। तो उसने कहा नहीं महाराज, मुझे वही चाहिए। तो राजा ने मंत्री से कहा कि एक काम करो मंत्री जी, दो चार बोरी इसको दे दो अन्न के, ये आदमी पागल है। तो बोले नहीं महाराज, मुझे बिना गिने हुए अन्न नहीं चाहिए, अन्न के दाने गिनकर मुझे चौसठ खानों पर रख कर दिए जाएं। अब राजा नाराज हो गया कि ये नालायक, मैं उसको दे रहा हूं, उसको समझ में नहीं आता है। राजा भी नाराज, नाराजगी के कारण बादशाह था, राजा नहीं बादशाह, बादशाह नाराज हो गए। बादशाह बोले कि इस नालायक को गिनकर एग्जैक्टली चौसठ खानों पर रख के ही अन्न देना, उससे एक भी अन्न का दाना जा, ज्यादा मत देना। मंत्री गया, हिसाब लगाना शुरू किया, तो बीसवें, बीसवीं संख्या आई, उसके बाद पच्चीसवीं संख्या आई, तीसवीं संख्या आई, तो मंत्री के भौंचक उसके जो है होश उड़ गए। चालीस तक पहुंचते पहुंचते होश पूरी तरह से उड़ गया। पचास तक पहुंचते पहुंचते वो आके बादशाह के पैर पे गिर गया, बोला बादशाह महाराज, पचास तक पहुंचते पहुंचते संख्या इतनी बड़ी हो गई है कि आपके पूरे राज्य में अन्न के इतने दाने नहीं हैं, और चौसठ तक पहुंचते पहुंचते वो संख्या इतनी बड़ी हो जाएगी कि सारे विश्व में अन्न के इतने दाने नहीं होंगे। ये है क्यूमुलेटिव का नियम। आत्मिक जीवन में भी यही क्यूमुलेटिव का नियम लागू होता है। ये मैं इतने उदाहरण डिटेल में इसलिए बता रहा हूं जिससे कि आप समझ सकें कि मेरे आपके जीवन में जो होना है थोड़ा थोड़ा करके प्रतिदिन करते चले जाएं, तो आज से पाँच साल के बाद, दस साल के बाद, पच्चीस साल के बाद स्थिति बिल्कुल भिन्न होगी। क्यूमुलेटिव के बारे में थोड़ा सा प्रैक्टिकल ज्ञान दिया जाए। अगले हफ़्ते हाँ क्लास में आने से पहले मैं आपको एक छोटा सा एक्सरसाइज दे रहा हूँ। आप ए फोर साइज़ से एक पन्ना ले लें, उसको यूँ मोड़ें, उसके बाद यूँ मोड़ें, उसके बाद यूँ मोड़ें। ए फोर के बदले जो है वो अखबार ले लीजिए, ए फोर से बड़ा होगा। पच्चीस बार यदि आप मोड़ के मुझे दिखा दें, ऐसे नहीं मोड़ना है, ऐसे फ़ैन के समान नहीं, ऐसे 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 पच्चीस बार मोड़कर अगले क्लास में हाजिर कर दें, मैं आपको एक लाख रुपया दे दूँगा। ऐसा अनुमान है कि बड़े से बड़ा पेपर आप ले लें, चार अखबार चिपका लें तो भी नहीं कर पाएँगे, क्योंकि पेपर या कपड़े के अंदर जो फाइबर होता है, एक बार मोड़ते हैं, दो बार मोड़ते हैं, तब तक फाइबर बहुत बुरी तरह से वापस खींचता है। तीन बार मोड़ेंगे तो फाइबर और खींचेगा, चार बार मोड़ेंगे तो और खींचेगा, पाँच बार मोड़ेंगे तो खिंचाव बहुत ज़्यादा हो जाएगा, छह बार मोड़ेंगे तो खिंचाव अत्यंत हो जाएगा। इसको अब मैं सात बार नहीं मोड़ सकता, छह के साथ सीमा आ गई। ये क्या चीज़ है? ये महज एक पेपर है जिसको फूंक देंगे तो उड़ जाएगा, लेकिन छह बार के बाद मैं उसको नहीं फोल्ड कर पा रहा। क्यूमुलेटिव, जो प्रिंसिपल ऑफ़ क्यूमुलेशन है वो है ये। उसको हिंदी में संचयी जमा भी करते हैं। जैसे जैसे आप संचय करते चले जाएँगे वैसे वैसे एक सीमा क्रॉस करने के बाद वो एकदम से इतनी तेज़ी से वृद्धि होगी कि आप सोच नहीं सकते। आप लोगों के परिवार में यदि कुछ अखबार अब बर्बाद हो जाए, आपके बच्चे, आपकी वाइफ, तो मुझसे बुरा ना माने।
लेकिन वे लोग एक लेसन सीख लेंगे। आत्मिक जीवन में सब कुछ संचयी होता है, सब कुछ संचयी होता है, क्यूमुलेटिव। इस कारण जब आप बच्चे को प्रभु की शिक्षा दें तो उसके पहले अपने स्वयं के जीवन में परमेश्वर से ग्रहण करते चले जाएँ और इस तरह से आप जो संचय कर रहे हैं वो बच्चे को दें। ये ना सोचें कि बच्चा जब बड़ा होगा उसको जो है हम शिक्षा देंगे। मैंने आपको उदाहरण दिया था मेरे गाँव में जो आंटी है जिनका कहना था कि बच्चा जब जब तक जो है पंद्रह साल का ना हो जाए उसे जो है कुछ नहीं बताना है, राजकुमारों के समान पालो, पंद्रह के बाद शिक्षा देंगे। हमारे गाँव का करोड़पति परिवार था जहाँ पैसे की कोई कमी नहीं थी, लेकिन स्कूल पहुँचते ही वो उस इलाके का नंबर वन चोर हो गया। पैसे की कमी के कारण नहीं, उसको बचपन से परमेश्वर के वचन की जो तालीम दी जानी चाहिए तो वो नहीं दी। आज इस क्लास के बाद रोमियो की पत्री सातवां अध्याय आखिरी पोर्शन जरा खोलकर देख लें। वहाँ पर स्पष्टतया बताया है कि मनुष्य का झुकाव हमेशा पाप की तरफ और बुराई की तरफ होता है। तो मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हम में से जिन जिन की चर्च में शिक्षा की ज़िम्मेदारी है, वे लोग नियमित रूप से प्रभु के वचन का अध्ययन करें, एक दिन भी ना छोड़ें। यदि जब जिस समय आप पढ़ते हैं समय ना मिल पाया तो बाद में कभी करें, लेकिन उसको एक दिन भी मिस ना करें। और इस तरह से जब संचयी रूप आप जो है क्यूमुलेटिवली करेंगे, तब आपको प्रभु का वचन इतना अधिक पवित्र आत्मा से प्राप्त हो जाएगा कि डायरी पे डायरी पे डायरी पे डायरी आप भरते चले जाएँ, लेकिन जो है प्रभु के वचन की जो धारा आपके जीवन में गिर रही है वो रुकेगी नहीं। और आपको जो जो कुछ मिला है आप जीवन भर कभी उसका उपयोग नहीं कर पाएँगे, लेकिन उसको छोड़ जाइए, कल को वो आपके बच्चों के लिए प्रयोगी होगा, उपयोगी होगा। तो ये बातें प्रभु के दास और बाइबल टीचर्स मंडलियों को इसलिए नहीं सिखाते कि कुछ को डर लगता है और कुछ लोग जो हैं वो बहुत ही प्रार्थना के साथ प्रभु के वचन को अपने से हजार मील दूर रखते हैं, मैं बहुत व्यस्त हूं का बहाना बनाते हैं। इसमें एक बदलाव आना जरूरी है, एक बहुत बड़ा बदलाव आना जरूरी है। उसके बाद अब आइए बच्चों पे वापस आते हैं। बच्चे पैदा हों उसके पहले ही उनके साथ जो है कम्युनिकेशन ज़रूरी है। पैदा होने के बाद तो पहले दिन से कम्युनिकेशन ज़रूरी है, भले ही बच्चे को समझ में आए या ना आए। ये देखा गया है कि जिन बच्चों से पैदा होते ही माँ बाप बोलना शुरू करते हैं, बच्चों को समझ में आए या ना आए, बोलना शुरू करते हैं, उन बच्चों का शब्द भंडार बहुत ज़्यादा हो जाता है और वे हर विषय के ऊपर अपने आप को स्पष्टतया व्यक्त कर पाते हैं। जब आपका बच्चा इस तरह से ट्रेन हो जाता है, तब आप उस बच्चे को प्रभु की शिक्षा दे सकेंगे। आप कहेंगे कि ब्रदर, मैं तो प्रभु की शिक्षा देता हूँ, आदम हव्वा की कहानी सुनाई है, नूह की कहानी सुनाई है, दानियल की कहानी सुनाई, शिमशोन की कहानी सुनाई है, क्या खाक सुनाई है। ज़्यादातर माँ बाप सिर्फ़ इतना सुनाते हैं, देखो परमेश्वर ने पुरुष को बनाया, स्त्री को बनाया, गार्डन में रखा, उनसे कहा कि फलाना फल मत खाना। एक दिन सांप आया, उसने बोला और स्त्री ने खा लिया और दोनों को पता चला कि वे नग्न हैं और उन्होंने अंजीर के पत्ते के लंगोट बना लिए। परमेश्वर ने उनको चमड़े का वस्त्र पहना दिया। इतनी कहानी तो सुनाने के लिए माँ बाप की ज़रूरत नहीं है। यह तो कोई मेंटली हैंडीकैप्ड व्यक्ति भी इतना सुना सकता है। यह नहीं है आदम हव्वा की कहानी। आदम हव्वा की कहानी ये नहीं है। और यदि इतना सुनाकर आप छोड़ देते हैं तो आप अपनी जो बुलाहट है बच्चे को शिक्षा देने में, उस बुलाहट में आप पराजित हो गए हैं, आप फेल हो गए हैं। आदम हव्वा के बारे में जब बताते हैं तब बच्चों को उसके साथ साथ ये बताना चाहिए, देखो बेटा, अदन की वाटिका में तमाम तरह के फलों के पेड़ थे, क्योंकि उस समय मनुष्य शाकाहारी था और हर तरह से एक से एक आकर्षक फल परमेश्वर ने लगा रखे थे। लेकिन बेटा, उनके बीच में दो विशेष वृक्ष परमेश्वर ने लगाए थे। एक का खाना, एक वृक्ष का फल खाना उनके लिए जो है उसकी अनुमति थी, और उस वृक्ष का नाम था जीवन का वृक्ष। जीवन के वृक्ष की विशेषता यह है कि उसका फल एक बार खा लो तो सदा सर्वदा के लिए जीवित रहेंगे और शरीर में किसी तरह का रोग नहीं आएगा। जीवन के बेटा, जीवन के वृक्ष के बारे में प्रकाशित वाक्य के सबसे आखिर के पहले अध्याय में हम पढ़ते हैं। उसके बाद उनको पढ़कर सुनाइए कि उसमें बारह महीने में बारह प्रकार के फल आते हैं। तो बच्चे को बताए कि बेटा, परमेश्वर ने ऐसा एक फल लगाया था, ऐसा एक वृक्ष लगाया था।
उसके साथ साथ एक और वृक्ष लगाया था, उसको परमेश्वर ने भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष नाम दिया। लेकिन उस वृक्ष के बारे में परमेश्वर ने मनुष्य को, मनुष्य से कहा, इसका फल मत खाना, खाओगे तो तुम मर जाओगे। उसके बाद बच्चे को बताइए कि बेटा, इसका मतलब यह हुआ कि उस बगिया के सारे वृक्षों के बीच में बीचों बीच दो विशेष वृक्ष थे, एक जीवन का वृक्ष और एक मृत्यु का वृक्ष। उसके बाद बच्चे से पूछे कि बेटा, यदि तुम अदन की वाटिका में होते तो तुम कौन से वृक्ष का फल खाते, जीवन के वृक्ष का या मृत्यु के वृक्ष का? बच्चा एकदम से जवाब देगा, पापा मम्मी मैं तो जीवन के वृक्ष का फल खाऊँगा, मैं क्यों मृत्यु के वृक्ष को हाथ लगाऊँ? ये कहानी अपने बच्चे को पचास बार सुनाइए, पचास बार चॉइस पूछिए, तू क्या चुनेगा, तू क्या चुनेगी। इस तरह से बच्चे के मन में ठोक ठोक कर ये बात भर दीजिए कि तुम कोई भी चॉइस करो तो जीवन के लिए चॉइस करो बेटा। उसके बाद उनसे पूछो, ये बताओ आदम और हव्वा ने किस वृक्ष का फल चुना? एक से ज्यादा बच्चे हैं तो सब एक साथ चिल्लाएँगे, मौत के वृक्ष का फल। यदि आप संडे स्कूल अध्यापक हैं तो संडे स्कूल क्लास में भी आपको ऐसे सिखाना चाहिए। उसके बाद पूछो, बेटा किसी ने कोई जोर जबरदस्ती की थी क्या? नहीं। वे लोग जीवन के वृक्ष का फल खा सकते थे क्या? हाँ डैडी। खाया क्या? नहीं डैडी। कल को बेटा तुम्हारे सामने भी इस तरह से जब चुनाव का मौका आएगा तब तुम जीवन को चुनोगे या मृत्यु को चुनोगे? बच्चे एकदम से जवाब देंगे, डैडी डैडी मम्मी मम्मी हम तो जीवन को चुनेंगे। बेटा यदि कोई तुमको लालच दे मृत्यु के वृक्ष को चुनने के लिए, नहीं मम्मी नहीं डैडी हम नहीं मानेंगे। बेटा यदि कोई तुमको डराए तो हम कहे नहीं डैडी हम नहीं मानेंगे। बेटा यदि तुम्हारे मन में मोह आ जाए कि मैं मृत्यु के साथ खिलवाड़ करना चाहता हूँ, बच्चे, जो छोटे बच्चे हैं, उनको नैतिक शिक्षा देना बहुत आसान है। कुछ अच्छे चुने हुए शब्द उनके सामने रखिए, तुरंत हो कि नहीं मम्मी मैं नहीं करूँगा, नहीं डैडी मैं नहीं करूँगा। जब इस कहानी को आप इस तरह से पचास बार बच्चों के सामने रखेंगे, तब बच्चे के मन में एक रेखा बन जाएगी, एक सीमा बन जाएगी, एक दीवार बन जाएगा। बच्चे को ये बात समझ में आ जाएगी कि इस दीवार को क्रॉस नहीं करना है। ब्रदरन मंडलियों में पिछली दो, पिछले दो तीन पीढ़ियों में इस तरह की शिक्षा बच्चों को नहीं दी जा रही है। इसका परिणाम क्या है कि आज दुनिया के लुच्चे और लफंगे लोग, दुनिया भर के भेड़िए हमारे बच्चों का शिकार बड़े आराम से कर लेते हैं, बहुत आराम से कर लेते हैं। क्यों? आपने हमेशा उनको एक दड़बे में रखा है, आपने हमेशा उनको कंक्रीट की दीवार के अंदर रखा है। जिस तरह से तोता मैना जो है उनको पिंजड़े में रखा जाता है, आपने बच्चों को पिंजड़े में रखा है, लेकिन बच्चों को भले और बुरे का ज्ञान नहीं दिया है। परिणाम यह है कि जैसे ही वो पिंजरे से बाहर निकलता है, वैसे ही वो आपसे उड़कर दूर चला जाएगा, क्योंकि उसको भले और बुरे का ज्ञान नहीं है। रोमियो की पत्री सातवां अध्याय हमको ये याद दिलाता है कि हमारे अंदर जो पाप स्वभाव है वो हमेशा हमको ऐसी चीजों की तरफ आकर्षित करता है जो एक विश्वासी के लिए उचित नहीं है। लेकिन वो आकर्षण इतना अधिक होता है कि हम उसके पीछे भाग लेते हैं, अपने जीवन को बर्बाद कर लेते हैं। क्यों? मैं बार-बार ये प्रश्न आपसे पूछना चाहता हूं। जानवर जब बच्चे जनते हैं तो बच्चे जनने के साथ-साथ खासकर चार पायों के जो जानवर हैं, वे जन्म लेने के कुछ ही क्षण के बाद पैरों पे खड़े हो जाते हैं, चलते हैं, दौड़ते हैं। मनुष्य का बच्चा जन्म लेने के बाद असहाय होता है, उसको कितना समय लगता है पलटने में, घुटने के बल चलने में, खड़े होने में, दौड़ने में, संतुलन पाने में। कितने साल उसको माँ-बाप के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है भोजन, वस्त्र, पढ़ाई के लिए। जानते हैं परमेश्वर ने ऐसा क्यों रखा है?
जानवर के, जानवर को नैतिक शिक्षा की जरूरत नहीं है। जानवरों में भले बुरे के अंतर की जानने की जरूरत नहीं है। मनुष्य के बच्चे के लिए नैतिक शिक्षा आवश्यक है। भले और बुरे के ज्ञान ज्ञान मिलना आवश्यक है। और इसीलिए परमेश्वर ने मनुष्य के बच्चों को माँ बाप के ऊपर आश्रित रखा है, जिससे कि वो उनसे शिक्षा पा सके। चूँकि वह आपका आश्रित है, इस कारण आप बड़े आराम से उसको परमेश्वर के वचन से भले और बुरे की शिक्षा दे सकते हैं। आपके पड़ोसी के बच्चे को आप टीचिंग देने की कोशिश करें, वो नहीं सुनेगा। आपका बच्चा आपके ऊपर आश्रित है, आपके स्नेह के ऊपर भी आश्रित है, आपकी मदद के ऊपर भी आश्रित है, हर तरह से आपके ऊपर आश्रित है। इस कारण आज यहाँ जितने माँ बाप प्रभु का वचन सुन रहे हैं, आपका बच्चा यदि घर छोड़ के जाने की उम्र तक नहीं पहुँचा है तो अभी भी समय है। हिंदी में कहावत है, बिटिया अभी भी बाप की है, पराई घर में देने का समय पराए घर में देने का समय नहीं है, इसलिए उसका जो ख्याल रखना है अभी भी रखा जा सकता है। आपका बच्चा अभी भी घर में है, आपकी बच्ची अभी भी घर में, भले पिछले कई सालों में आपसे लापरवाही हुई है, कम से कम अब प्रभु की मदद से जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई करने की कोशिश कीजिए। परमेश्वर ने जानकर मनुष्य के बच्चों को पैदाइश से लेकर एक 18 से 20 साल की उम्र तक असहाय रखा है, जिससे कि ये 18 से 20 साल वो बच्चा अपने माँ बाप पर आश्रित रहे और माँ बाप उसको प्रभु की शिक्षा दें। इसको भी मैं याद दिलाना चाहता हूँ। वो इफिसियों छठे अध्याय में शिक्षा दे, देना नहीं, प्रभु की शिक्षा देने को कहा है। हम में से कई लोग उल्टी सीधी शिक्षा देने में बहुत तत्पर हैं। प्रभु की शिक्षा देने की बात करो तो हमारी नानी मरती है। मैं अक्सर मसीही लोगों से मिलता हूँ तो उनसे पूछता हूँ, आपका कितने बच्चे हैं? चार बच्चे हैं। अच्छा, आ, उन्होंने प्रभु को ग्रहण किया है क्या? नहीं मालूम ब्रदर। आपने कभी गॉस्पेल शेयर किया है क्या? ब्रदर बच्चों के साथ कैसे शेयर करें? यही मैं कह रहा था, गॉस्पेल शेयर करने के मामले में नानी मरती है उनकी। ये सब परमेश्वर ने जो रखा है उसके विरुद्ध हो रहा है। परमेश्वर ने उन बच्चों को आपका आश्रित इसलिए रखा है कि आप उस बच्चे को पैदाइश से लेकर जब तक वो घर में है, आपकी छत के तले है, तब तक आप उसको ट्रेनिंग दें।
एक चीज और बोलकर मैं यहाँ खत्म करने जा रहा हूँ। ये ट्रेनिंग कब तक दें? आपके बच्चे की ट्रेनिंग कब खत्म होगी? जिस तरह से प्रभु का वचन ट्रेनिंग देने को कहता है इफिसियों छठे छह में, और नीति वचन में कई बार कहा गया ट्रेनिंग के बारे में, उस तरह से यदि ट्रेनिंग देते हैं तो जिंदगी भर वो ट्रेनिंग कभी खत्म नहीं होता है, कभी नहीं। मेरा बेटा लगभग चालीस साल का होने को आया है, मेडिकल डॉक्टर है, बहुत अच्छा डायग्नोस करता है, कंप्यूटर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा एक्सपर्ट है। चालीस साल की उम्र होने के बावजूद उसने मुझसे एडवाइस पूछना बंद नहीं किया है, बिल्कुल बंद नहीं किया है। आज से दो हफ्ते पहले उसने मुझे एक लेटर लिखा, डैड मैं जीवन में एक गंभीर निर्णय लेना चाहता हूँ और फलाना फलाना फलानी बातें हैं, इसके बारे में आपका क्या सुझाव है? काहे को चालीस साल का, चालीस साल का लड़का जो एक सफल पेशे से सफल डॉक्टर, सफल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोग्रामर है, उसे मुझसे एडवाइस लेने की क्या जरूरत है? कोई जरूरत नहीं है, वो भी अपने करियर के बारे में। लेकिन उसने पूछा, मैंने उसका विस्तार से जवाब दिया, देख के वो भौंचक कर आ गया। वो बोला कि डैड आपने तो बहुत सारी बातें लिख दी, मुझे नहीं चाहिए। नहीं, उसका जवाब था, डैड मैंने जितना सोचा उससे भी ज्यादा विस्तार से आपने विषय का विश्लेषण करके मुझे जवाब दिया है। मैं इन सब चीजों को एक एक करके स्टडी करूँगा, मैं थोड़ा सा समय लेकर ही स्टडी करूँगा। बच्चे को शिक्षा देना कभी खत्म नहीं होता है। मेरी बेटी जो उससे डेढ़ साल छोटी है, उसकी भी यही हालत है। शिक्षा जीवन भर चलती है, लेकिन उसके लिए वो तभी होगा जब आप उसका आरंभ सही करेंगे। प्रभु मदद करे कि आज जितने माँ बाप प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें से जिन लो, जो लोग आरंभ कर सकते हैं वे लोग करें, जिनको देर हो गई है वो लोग अब और देर ना करें। हम सबकी मदद करें जिससे कि आ, प्रभु ने हमको, प्रभु ने हमको जिस बुलाहट से बुलाया है, खासकर बच्चों के बारे में, वो बुलाहट हमारे जीवन में पूर्ण हो सके।
Power
प्रभु ने मदद की तो इस विषय को हम आगे देखेंगे। एक अनुरोध है, मेरा मोबाइल नंबर जिनके पास नहीं है वे लोग नोट कर लें। इन विषयों के ऊपर मैं काफी कुछ लिखता जा रहा हूं, सब मोबाइल पर उपलब्ध है, मैं आपको भेज दूँगा। मेरा नंबर है triple nine five one nine eight six nine zero. उसे मैं अभी कमेंट बॉक्स में डाल दूँगा। आम, मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, triple nine five one nine eight six nine zero. इस पर यदि आप संपर्क करेंगे तो आपको इन विषयों के ऊपर जो कुछ मैं लिखूँगा सब नियमित रूप से भेज दूँगा। इन बातों को समझने के लिए प्रभु आप सबकी मदद करें। जय मसीह की।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।